आज के इस वीडियो में बात करते हैं Telugu Titans के Target Players के बारे में। Telugu Titans के पास काफी अच्छा खासा पर्स है, कौन से बड़े खिलाड़ियों को auction में करने वाली है टारगेट, आइए इस वीडियो में इसी के बारे में जानते हैं। पर्स की बात की जाए तो Telugu Titans के पास 3.82 करोड़ का ह्यूज पर्स होने वाला है, जिसमें मिनिमम इनको 8 प्लेयर्स खरीदने होंगे। अब कैसा स्क्वाड दिख रहा है Telugu Titans का, आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। रेडर्स में आपको सभी के सभी NYPs ही देखने को मिलेंगे, जिसमें जो प्लेयर साइन हुए वो है Chetan Sahu, Rohit Rathi, Nitin Rawal and existing NYPs है ओमकार, चेतन एंड प्रफुल्ल। जिसमें देखा जाए तो प्रफुल्ल जवारे ने पिछले सीजन काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था एंड संजीवी ने भी कुछ मैचेस में इंप्रेस किया था। डिफेंडर्स की बात की जाए तो आपको 4 डिफेंडर्स देखने को मिल जाएंगे। चारों के चारों डिफेंडर्स अलग अलग पोजीशन के हैं, जिसमें Ajit Pawar लेफ्ट कवर के, सागर रावल राइट कवर के, लेफ्ट कॉर्नर के Ankit Jaglan and right corner के आपको Shankar Gadai देखने को मिल जाएंगे, जिसमें से अंकित एंड सागर को इस सीजन, सॉरी सिर्फ सागर को इस सीजन Telugu Titans की टीम ने साइन किया है एंड वहीं पे अंकित जागलान को पिछले सीजन Telugu Titans की टीम ने साइन किया था। अब Telugu Titans को क्या चाहिए? Telugu Titans को एक स्ट्राइक रेडर चाहिए, राइट कवर का एक बेहतरीन डिफेंडर चाहिए and left and right corner का डिफेंडर चाहिए, because left cover पे ऑलरेडी आपके पास Ajit Pawar है, तो कोई कैटेगरी सी का डिफेंडर एज अ बैकअप खरीद लेगी तो कोई दिक्कत नहीं होगा। तो शुरुआत करते सबसे पहले खिलाड़ी के साथ। तो सबसे पहले पवन कुमार सहरावत हो गए। pawan sehrawat पे एग्रेसिव जाने वाली है Telugu Titans की टीम। अब ऐसा क्यों कह रहा हूं, Telugu Titans की टीम तो बिड करेगी नहीं, तो मैं आपको यह कहना चाहता हूं कि अगर अढ़ाई करोड़ तक भी आ, कोई टीम इनको खरीद लेती है तभी भी pawan sehrawat पे एफबीएम कार्ड का इस्तेमाल Telugu Titans की टीम कर सकती है, ऐसा मुझे लगता है। लेकिन वही बात है, अगर अढ़ाई करोड़ में एफबीएम कार्ड करके वापस ले ले तो डेढ़ करोड़ के अंडर आ, वैसा डिफेंस बिल्डअप नहीं कर पाएगी कृष्ण हुड्डा की टीम Telugu Titans एंड वही प्रॉब्लम आ जाएगा। तो अगर सस्ते में दो से पहले ही मिल जाते हैं तो काफ़ी अच्छा स्टील बाय होगा, अदरवाइज 50-50 है, एफबीएम कार्ड का इस्तेमाल कर भी सकते, नहीं तो नहीं भी कर सकते। लेकिन दूसरे खिलाड़ी की बात की जाए तो दूसरा भी एक स्टार रेडर है जो कि माइटी maninder singh है। माइटी maninder singh भी एक राइट रेडर है एंड इनके पास आ, काफ़ी अच्छा काबिलियत है, एबिलिटी है एंड वैसे ही pawan sehrawat के डिक्टो आप कह सकते हो कि रिप्लेसमेंट हो सकते हैं। Telugu Titans के पास अच्छा खासा पर्स बैलेंस है तो इनको टारगेट करेगी एंड मुझे लगता है कि बंगाल वॉरियर्स की टीम इन पे एफबीएम कार्ड का इस्तेमाल कर सकती है, लेकिन आपको अपने तरफ से ट्राई करना होगा। एंड अगर Telugu Titans की टीम खरीद लेती है, बंगाल वॉरियर्स ने एफबीएम कार्ड लेने से मना कर दिया तो इनके लिए काफ़ी अच्छा बाय होगा। अब देखते हैं ये दो में से कोई एक रेडर पे मुझे लगता है फिर कोई एक स्टार रेडर पे Telugu Titans की टीम डेफिनेटली ट्राई करने वाली है, चाहे वो कैटेगरी ए का हो या फिर कैटेगरी बी का हो।
अब डिफेंडर्स के बारे में जाने इससे पहले आपको बता देना चाहता हूँ, Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया फटाफट ज्वाइन कर लो। चार दिन का समय बचा हुआ है एंड चार दिन में बहुत सारे अपडेट्स आ रहे हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो ऑक्शन का कवरेज होगा वो आपको हमारे Telegram चैनल पे देखने को मिल जाएगा। आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, ऑक्शन का हर एक अपडेट आपको वहीं पे देखने को मिल जाएगा। तो आपको ज्वाइन करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, जाइए पहले लिंक पे क्लिक कीजिए एंड फटाफट ज्वाइन कर लीजिए, या फिर आप Telegram पे जाके at the rate sports univ seven search करके ज्वाइन कर सकते हो। जितने भी अपडेट्स आएंगे वहाँ पे मैं शेयर कर रहा हूँ। तीसरे खिलाड़ी की बात करते हैं। तीसरे खिलाड़ी है surjeet singh. Surjeet Singh right cover के बेहतरीन डिफेंडर है। हाल ही में इनका परफॉर्मेंस काफी अच्छा रहा है and Surjeet Singh already Telugu Titans के लिए खेल चुके हैं pro kabaddi सीजन 9 में एंड pro kabaddi सीजन 10 में बेंगलुरु बुल्स की टीम से खेले थे। सीजन 10 में 21 मैचेस में 56 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया, पांच मुकाबले में हाईफाई भी जड़ा था। तो ओवरऑल इनका काफी अच्छा फॉर्म चल रहा है। राइट कवर पे कोई एक्सपीरियंस प्लेयर नहीं है, तो surjeet singh का एडिशन हो जाता है Telugu Titans में, तो Telugu Titans के लिए काफी अच्छा बात होगा। एंड चौथे खिलाड़ी की बात करते तो चौथे खिलाड़ी है mohammadreza shadlu. Most demanding overseas खिलाड़ी कोई है तो वो शादलू है। वंस अगेन ऑक्शन में आएंगे। लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन का यहाँ पे आप कह सकते हो कि कोई बड़ा नाम नहीं है, तो Telugu Titans की टीम इन पे जा सकती है, अग्रेसिव जाएगी। एंड मुझे लगता है कि दो करोड़ तक भी Telugu Titans की टीम जा सकती है, जाना चाहिए। अगर दो करोड़ में मिल जाते तो 1.8 करोड़ तक का पर्स बचेगा, जिसमें बाकी के सात प्लेयर्स आ सकते हैं। एंड मैं आपको बता दूं, अगर दो करोड़ तक बिट जाता है तो पुनेरी पलटन की टीम चाह के भी एफबीएम कार्ड का इस्तेमाल नहीं कर पाएगी। रीजन सिंपल है, इनके पास पर्स ज़्यादा नहीं बचा है, तो इन पे टारगेट Telugu Titans की टीम करने वाली है। एंड पांचवें खिलाड़ी की बात करते हैं तो पांचवा खिलाड़ी है krishan dhull, जो कि राइट कॉर्नर के बेहतरीन डिफेंडर है। एंड जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि Telugu Titans की टीम दोनों पोजीशन के कॉर्नर डिफेंडर्स को ऑक्शन में ढूंढने वाली है। Krishan Dhull season eight and season nine में दबंग दिल्ली के लिए खेल चुके हैं। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, दबंग दिल्ली के कोच रह चुके हैं Krishan Kumar Hooda सर एंड उनके अंडर खेल चुके हैं krishan dhull, तो अच्छे तरीके से कोच उस खिलाड़ी को जानता है एंड चाहता है कि फिर से मेरे टीम से खेले, तो krishan dhull एक अच्छे बाय हो सकते हैं राइट कॉर्नर पोजीशन के, तो इन पे टारगेट करेगी। krishan dhull की फॉर्म की बात की जाए तो सीजन एट में जब दबंग दिल्ली की तरफ से खेलते थे तो 27 टैकल पॉइंट्स, सीजन 9 में 34 टैकल पॉइंट्स एंड पिछले सीजन पटना पायरेट्स से 78 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया था। तो अभी बहुत ही अच्छा फॉर्म में चल रहे krishan dhull एंड चाहेगी कि Telugu Titans से krishan dhull खेले, आ जाते तो Telugu Titans के लिए काफ़ी अच्छा बाय होने वाला है। तो एट द एंड कंक्लूजन में यही कहना चाहता हूँ कि या फिर Telugu Titans की टीम एक रेडर पे बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करेगी, या फिर कोई एक डिफेंडर पे कर सकती है, या फिर इस रास्ते पे जाएगी कि छोटे-छोटे प्लेयर से टीम बिल्ड करे।
fans को पहले उम्मीद ना हो कि ये कुछ नहीं कर पाएगी, फिर अचानक से जो यंगस्टर्स की टीम होती है वो अच्छा परफॉर्म करती है। बिकॉज पहले के सीजन एट, सीजन नाइन, सीजन दस तक ये लगता था कि स्टार से बनी हुई टीम है, लेकिन परफॉर्मेंस थोड़ा भी नहीं आता था, मैचेस ही नहीं जीत पाते थे। तो उम्मीद करते हैं कि कृष्ण कुमार के अंडर telugu titans की टीम ये जो चल रहा है सिस्टम वो रिपीट ना हो। अब नेक्स्ट वीडियो आपको कौन से टीमों के ऊपर चाहिए आप कमेंट करके जरूर बताएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तभी बाकी टीमों के ऊपर वीडियो आ पाएगा इन चार दिनों के अंदर। एंड अभी फिलहाल के लिए आपने pro kabaddi season 11 के ऑक्शन के सभी डिटेल्स पे वीडियो नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। एंड राइट साइड पे गुजरात जायंट्स के Target Players के बारे में बात किया है, वो देखने के लिए आप राइट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। मिलते हैं उसी वीडियोस में। Thanks for watching.